एक्सरसाइज 1.4 में जो आवर्धन वाला है वो चैप्टर अगर यहाँ पे हम करवाएंगे तो तुम्हें समझ में नहीं आएगा, उसके लिए पटरी प्रकार से हमें दिखाना होगा, कॉपी पेन में आपको दिखा देंगे, उसे देख लेना आप, ठीक है। तो इसलिए 1.4 चैप्टर हम यहाँ पे नहीं पढ़ा रहे हैं, 1.5 चैप्टर है वहाँ से हम शुरू कर रहे हैं, ठीक है। मेरी बात समझ गए? 1.4 में केवल दो क्वेश्चन है बस, दो से ज़्यादा नहीं है। तो बच्चों बताना है कि ये रेशनल नंबर है या नहीं है। आप जरा सोचो, रेशनल नंबर कहता है कि वो नंबर जो पी अपान क्यू के फॉर्म का होता है वो रेशनल नंबर होता है। तो भैया इसमें तो अंडर रूट लगा है, और हमने जब रेशनल नंबर इसका इंट्रोडक्शन पढ़ाया था तो आपको बताया था कि वो नंबर पी अपान क्यू के रूप का होगी जो वही रेशनल नंबर होगी। ऐसा नहीं कि अगर किसी में अंडर रूट लगा है तो वो रेशनल नहीं होगी बच्चा, वो भी रेशनल नंबर होगी, रूट लगा है तब भी, लेकिन उसका वर्गमूल अगर पूरा पूरा निकल जाए तब, नहीं तो नहीं होगी। तो बच्चों इसका वर्गमूल निकलेगा नहीं, इसलिए ये क्या है, इरेशनल है। आप इसे कह सकते हो हिंदी में अपरिमेय संख्या। क्या कहोगे? अपरिमेय संख्या। इसमें कुछ बताना नहीं है क्योंकि कंसेप्ट तो मैं बताया ही हूँ कि अपरिमेय कैसा होता है, परिमेय कैसे होता है, तुम्हें सब कुछ मालूम है। अब अगर पीछे की छः क्लास जो हो चुकी है नहीं देखे हो तो देखो प्लेलिस्ट बनी है, आप प्लेलिस्ट में जा करके उसको देख लेना, ठीक है, या फिर चैनल पे जाओ, वीडियो में मिल जाएगा, दो दिन पहले हुआ था। चलो अगला इसका जो पार्ट है बच्चों, नेक्स्ट पार्ट, वो बहुत ही ध्यान से देखना, समझो क्या है बच्चों। इसका जो सेकंड पार्ट है भैया वो कुछ ऐसा है, three plus under root twenty three, क्या है ट्वेंटी थ्री और माइनस का अंडर रूट ट्वेंटी थ्री, ये इतना है। और इसको क्या करने को बोल रहा है वो भी समझो तुम, ये ये इतना है और माइनस का अंडर रूट ट्वेंटी थ्री। इसमें देखो जब कोष्टक खुलेगा तो ये कट जाएगा या घट जाएगा, जो भी तुम समझो, फाइनल में तीन आएगा ना, तो ये परिमेय संख्या आएगा। क्या आएगा बच्चों? ये परिमेय संख्या आएगा। अगर ऊपर हम देखें तो ये तो अपरिमेय था, ऊपर क्वेश्चन जो दिख रहा था वो तो इरेशनल नंबर के रूप में दिख रहा था, लेकिन अगर उसे सिंप्लीफाई किया जा सकता है तो वो हम करते हैं तब डिसाइड करते हैं कि ये परिमेय है या नहीं है। प्रीति विश्वकर्मा आपका कमेंट आ रहा है, ठीक है, आपका कमेंट आ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चिराग पटीदार, ठीक है, आपका कमेंट आ रहा है, बहुत अच्छे बच्चे, very good very good very good, ठीक है।
चलो भाई, चलो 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 चलो। आ, थोड़ा सा रुक जाओ, देखो ये कॉल भी करते रहते हैं इसी में, अभी अभी कुछ बच्चे ज्वाइन भी कर रहे हैं। एप्लीकेशन वाली क्लास वो भी डंडा कर रहे हैं इसी में। हिमांशु वर्मा, रवि राज, बिट्टू कुमार, चलो ठीक है। तो ये क्या हो गया, परिमेय अपरिमेय दो हो गए। अब इसका बच्चों जो तीसरा पार्ट है वो क्या कहता है वो भी देख लो यहीं पर। इसमें का थर्ड पार्ट है, आ, इसको तुम बताओगे सभी। चलो ये बहुत आसान है, ये ये रेशनल है या इरेशनल है सभी बच्चे बताओ जल्दी से, एक सुर में हर कोई बताएगा। अगर रेशनल है तो आई लिख दो, नहीं आर लिखो बच्चा, आर मीन्स रेशनल। अगर इरेशनल है मतलब अपरिमेय है तो आई लिखो। बताओ आर होगा कि आई होगा? दुर्गेश चाहार, मनु राजपूत, समीक्षा, विजय शंकर, प्रियंका, मोहित मिश्रा, सुमित, प्रांजल, अंशिका, आजाद अली, मिस्टर परफेक्ट, वाह भाई नाम तो बड़ा सुंदर है तुम्हारा। रुचि, देखो सब आर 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 बोल रहे हैं यार यार यार, मतलब सही बोल रहे हो तुम लोग। हाँ ठीक है, बहुत अच्छे बच्चे, very good very good very good, एकदम धुआं धुआं कर दे रहे हो तुम लोग। टॉप करने से तुम्हें कोई रोक नहीं पाएगा, कोई तूफान नहीं रोक सकता है। चलो ये ऐसे दिखने में तो इसका थोबड़ा जो है इरेशनल दिख रहा है, लेकिन अभी इसको हम कांटे छांटेंगे ना, सफाई करेंगे खूंद खूंद के ना, तो ये रेशनल बन जाएगा। वैसे जैसे कोई आदमी चोर है और एक बार वो चोरी किया और उसके बाद उसकी अच्छे से सेवा हुई, खुदाई हुई, तो वो सुधर जाए, तो उसको क्या बोलेंगे, बदलाव हो गया ना उसमें। तो वैसे इसमें क्या है, अभी ये क्या है, इरेशनल है, लेकिन इसकी हम खुदाई तोड़ाई करेंगे तो ये दोनों कट मर जाएंगे आपस में, दो बचेगा जो कि क्या है, रेशनल नंबर है। समझ रहे हो ना, ये जैसे है ये रेशनल नहीं है बच्चा, ये तो इरेशनल है, लेकिन ये जब हल होगा, ये कंप्लीट सिंप्लीफाई होगा तो टू आएगा, और जो टू है वो क्या है, वो रेशनल नंबर है। मजा आ रही ना? देखो सोना नहीं कोई, सोओगे ना तो मार भी पड़ती है, बहुत मार पड़ती है जान लो, इसलिए थोड़ा थोड़ा हंसाते भी रहते हैं कि सो नहीं, नहीं तो पता है जब स्कूल में पढ़ाते थे ना, आगे पढ़ाते थे ना, पीछे बच्चे आराम से बहुत मस्त सो जाते थे, जिनको नहीं पढ़ना रहता था उनको फिर बहुत लतियाते थे, समझ रहे हो? तो इसलिए सोना नहीं है। राज त्रिवेदी, बच्चा क्लास का टाइम है कब जानते हो? अरे अभी जब चल रही है, मतलब शाम को सात से रात के आठ के बीच में, शाम को सात से रात के आठ के बीच में क्लास का टाइम है।
तो ये आपका हो गया, आप समझ गए। अभी इसमें कोई और भी बचा है क्या, बताओ जल्दी से फटाफट। तीन पार्ट तो हो गया। अच्छा एक बात बताओ, इसमें से कितने बच्चों की किताब में ये क्वेश्चन मिल रहा है? अगर आपकी किताब में ये क्वेश्चन मिल रहा है तो आप डबल ए लिख के कमेंट करो, ए फॉर एप्पल, दो बार ए ए लिख के कमेंट करो, डबल ए के साथ में। मिल रहा है क्या किताब? किताब में मिल रहा है ना क्वेश्चन? देखो बच्चा, बहुत से बच्चों का क्वेश्चन होता है मेरी किताब में नहीं मिल रहा गुरुजी, मुझे ये फलानी प्रकाशन पढ़ा दो, धमाका पढ़ा दो। बच्चा सिलेबस पढ़ लो, नियम जान लो, तुम किसी भी किताब से पढ़ोगे सब आएगा। अब भैया रेशनल इरेशनल कोई दूसरी किताब में कोई दूसरा नियम नहीं है, नियम सब में वही है। तुम सिर्फ नियम सीखो, संख्या के पीछे ना पढ़ो, समझ रहे हो ना? जैसे तुमको दिया जाए एक आम, हाँ, अब तुम आम खा लो, अब उसके बाद फिर तुम्हें आम का स्वाद पता हो गया ना, मालूम हो गया ना, आम का तुम देख के जान भी गए कैसे होता है, कितना बड़ा होता है, क्या साइज होती है, उसमें क्या मिलता है। उसके बाद तुम्हें चाहे जो आम दिया जाए, लंगड़ा, चौसा, दशहरी, पीला, खर्रा, करिसा भी, तुम जान जाओगे आम ही है ना, समझ रहे हो ना? तो वैसे तुम केवल समझ जाओ बस, एक एक बार समझ जाओ, उसके बाद फिर किसी भी तरह का क्वेश्चन आएगा सब कर लोगे। तो किताब के पीछे मत पड़ो, हमारा तो किताब में नहीं है, ये क्वेश्चन में तो कुछ और है, वो में तो कुछ और है। ये क्या करोगे ना, जिंदगी भर करते रहोगे, कुछ नहीं होने वाला। सिर्फ सीखो, सिर्फ सीख जाओ बस। हाँ, कुत्ता देखे हो ना तुम, कुत्ता पहचान लो बस कि हाँ कुत्ता के पूंछ होती है, कान होता है, और समझ रहे हो कैसे कैसे होता है। उसके बाद फिर तुम किसी भी प्रकार का कुत्ता देख जाओ, फलाने का, पड़ोसी का, गांव में, जंगली, सब जान जाओगे हाँ ये कुत्ता ही है। लेकिन तुम कहो नहीं हम तो फलाने वाला ही देखेंगे, वैसे ही होता है, तो, तो फिर गड़बड़ है। चलो आगे बढ़े, अब समझ गए ना हम जो बोलना चाहते थे। चलो बच्चा, तो ये बताओ इसका जो चौथा पार्ट है वन अपान अंडर रूट दो, ये रेशनल है कि इरेशनल है? हाँ, ये रेशनल है कि इरेशनल है? बच्चा मैंने तुम्हें बताया था कि जो नंबर पी अपान क्यू के फॉर्म का होता है वो क्या होता है, रेशनल होता है। आप कहोगे गुरुजी ये पी अपान क्यू का फॉर्म कौन सी नई कहानी है? देखो ये मैं बहुत अच्छे से बताया हूँ, अगर तुम पढ़े हो तब। ये जो नंबर दिया है ना, ये क्या है, इसको तुम्हें बताना है। अगर मैं इसके नीचे एक ठी और लिख दूं, ये भी, इसको भी तुम्हें बताना है। देखो यहाँ पे समझो, यहाँ पे समझो बच्चा, अगर इसको तुम सलूशन करो, आगे हल करो, कुछ भी करो, तो इसमें कोई बदलाव नहीं होने वाला है, क्योंकि ये क्या है, हिकना है। हिकना जानते हो?
जिसे बेशरम बोलते हैं। गाँव में सुने हो कि नहीं? जो कोई बहुत गंदा काम करता हो, गलत काम करता हो, उसे बार बार रोका जाए, बार बार समझाया जाए, तो घर वाले कहते हैं बेशरम है, हिकना है। हाँ, इस पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, चाहे जो करो। तो वैसे ये क्या है, ये हिकना है भैया, इसको कुछ भी करो ये उतना ही आएगा। इसका वर्गमूल करोगे, घन जो भी चिन्ह लगा है कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ये फाइनल में उतना ही आएगा। तो ये does not equal P upon Q, ये सुधरने वाला नहीं है, कहता कि हम नहीं सुधरेंगे। और ये ये कहता नहीं है, बहुत सीधा साधा है, सुंदर सा, हमारा जब वर्गमूल करोगे तो हम दो हो जाएंगे। इस तरह से ये सुधर जाता है तो ये पी अपान क्यू के बराबर हो जाता है। तो इसलिए क्या है, ये परिमेय संख्या है, ये रेशनल नंबर है बच्चा, लेकिन ये इरेशनल नंबर है क्योंकि ये नहीं सुधर रहा है। सुधरने का मतलब यहाँ पर उसका वर्गमूल नहीं होगा दो का, मतलब होगा तो है लेकिन वो एक पूर्ण संख्या नहीं आएगी, दशमलव में आएगी, इसलिए वो क्या है, रेशनल नंबर नहीं है। समझ रहे हो? दूसरे शब्दों में बात करें, आप लोगों ने देखा होगा जब होली आता है तो लोग बच्चे मुखौटा लगा लगा के रंग खेलते हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी का मुखौटा देखे हो ना, रैली वैली में लोग लगा लेते हैं, तो वो मोदी थोड़ी हो जाते हैं ना, उनके अंदर उनके गुण पर गुण होते हैं, बस वो ऊपर से चेहरा लगा लेते हैं। उनके दो थप्पड़ मारो, जब मुखौटा निकालेंगे दिखेंगे अरे ये तो फलानवा है भाई, समझ रहे हो ना। तो बस वैसे ये क्या है, ये भी एक प्रकार से क्या है, इनके ऊपर टोपी लगी है, ये अंडर रूट मतलब क्या है, टोपी है, मुखौटा लगा है। इनका मुखौटा निकालोगे तो क्या आएगा, ये दो आएगा। लेकिन भैया इनका मुखौटा ना वेल्डिंग करा लिया गया लोहे का, वो निकलने वाला है ही नहीं, वो निकलेगा ही नहीं, तो क्या होगा, वो वही रहेगा। समझ गए ना? देखो कुल मिला के आप यहाँ से मतलब समझो, अगर समझ जाओगे ना एक बार बच्चा, एक बार तुम समझ गए ना, उसके बाद फिर तुम्हें कोई रोक नहीं सकता। चलो ये हो गया। एक ठी और बचा है, बड़ा ही खतरनाक है, एम एक ठी है दुई पाई। सभी बच्चे ये बताओ ये क्या है, ये परिमेय है कि अपरिमेय है? हाँ मिस्टर विनीत सिंह, पढ़ाई कर लो बच्चा, हाँ पढ़ाई कर लो, तुम्हारा शादी ब्याह भी हो जाएगा। अभी यहाँ पे कोई टेंशन ना लो तुम पहले से ही। चलो भाई तो पहले से ही बदनाम है, और उसके साथ में एक और जुड़ा है। तुम्हें मालूम है, अगर कोई लड़का एक बहुत ही गंदा टाइप का हो, बर्बाद टाइप का हो, और एक बहुत ही सुंदर आ जाए, मतलब अच्छा सीधा साधा, तो तुम्हें पता है कि जो सीधा साधा है वो सुधरेगा, मतलब उसको सुधार लेगा, ऐसा बहुत कम चांस है। जो बिगड़ा हुआ है ना, वो जो सुधरा हुआ है उसको भी बिगाड़ देगा, लेकिन बिगड़ा हुआ सुधरना मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। तो उसी तरह से यहाँ पर है, देखो इसमें दो लोग हैं, एक तो रेशनल है जो कि सीधा साधा है बच्चा, बहुत अच्छा सुंदर सा है, और एक इरेशनल है जो बहुत बिगड़ा टाइप का है तुम्हारे जैसे। तो इन दोनों का क्या है, इसमें गुणा है, ये दोनों आपस में मिले हुए हैं, तो फाइनल में जो बनेगा ना वो इरेशनल नंबर बनेगा। बच्चा ये क्या है, अपरिमेय है। क्यों?
क्यों अपरिमेय है? क्योंकि इसका दो जो दो है, इसका गुणा पाई में है, पाई क्या अपरिमेय संख्या है, तो फाइनल में अपरिमेय होगा कि नहीं? यार तुम लोग तो परिमेय बता रहे हो, मुझे को नहीं आता है का? चलो कोशिश कर लो फिर सभी बच्चे, फिर बताओ, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो। हाँ बच्चा कमेंट आ रहा है तुम्हारा अनुराग जी, ठीक है, बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड वेरी गुड बच्चे, वेरी गुड। इरेशनल नंबर होगा पूरा कंफर्म है यही हमारे पास में। हाँ चलो, तो आपका ये खत्म हो गया। दीपक बच्चा ठीक है, तुम्हारा कमेंट आ रहा है, अब तुम ठीक हो, अच्छा हो, चलो सही हो। तो ये आपका हो गया पहला क्वेश्चन खत्म हो गया, बोलो भगवान की जय। एक्सरसाइज 1.5 का पहला क्वेश्चन का पांचों पार्ट खत्म हो गया। एक बात बताओ किसको किसको समझ में आया? बोलो yes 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 yes, समझ में आया ना? इसी दम पे तुरंत जितने भी गधे शेयर नहीं करे क्लास को, तुरंत शेयर करके आओ जल्दी से। भाई गधे नहीं बोल रहा हूँ, बहुत प्यार से बोलता हूँ, क्योंकि आप लोग ना हमारे बहुत प्यारे प्यारे बच्चे हो, अच्छे अच्छे क्यूट क्यूट से, सुंदर सुंदर से, इसलिए मैं ऐसा बोलता हूँ थोड़ा मजाक में। हाँ तो क्लास को तुम फटाफट शेयर करके आओ। हाँ अभी क्लास चल रही है, आप आठ बजे कॉल करिए, ठीक है? हाँ आठ बजे कॉल करिए, मैसेज करिए। हाँ तो भाई देखो क्लास के टाइम पे आप लोग फ़ोन ना किया करो, क्योंकि फ़ोन अक्सर हम ही लिए रहते हैं, क्योंकि आप लोगों की शिकायत आती है कि हमसे बात नहीं करते हो, आप बढ़ के चौधरी बन गए हो। तो हम अपने दोस्तों से बोलते हैं कि भाई देखो फ़ोन हम ही को दे दिया करो पढ़ाते टाइम में, जिससे बच्चों को थोड़ा सा खुशी मिले। हम चाहते हैं कि आप लोग खुश रहो, मतलब संतुष्ट रहो पूरी तरह से। जितने भी बच्चे हैं सभी फटाफट क्लास को लाइक करें भैया, तुरंत देर ना करें। आकाश कुमार, सभी बच्चे तुरंत क्लास को शेयर करो फटाफट। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना भाई, सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री होता है, रेड कलर में जो लिखा होता है। कुछ बच्चे गांव के जो हैं, जो कम समझदार हैं, वो सोचते हैं सब्सक्राइब कर लेंगे तो गुरुजी हमारे घर पैसा मांगने आ जाएंगे, ट्रैक्टर लेके ट्राली में भरने। नहीं, पैसा मांगने नहीं आएंगे तुम्हारे घर। सब्सक्राइब कर लो, कोई पैसा नहीं पड़ता है, कोई पैसा नहीं लगेगा, फ्री है, ठीक है। रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होता है, उसको कर लोगे तो क्लास की नोटिफिकेशन डेली मिलेगा। दूसरा प्रश्न पे चलो, दूसरा प्रश्न पे चलो बच्चा, एक्सरसाइज 1.5 का क्वेश्चन नंबर दूसरा कह रहा है कि निम्नलिखित व्यंजकों में से प्रत्येक व्यंजक को सरल कीजिए। निम्नलिखित व्यंजकों में से प्रत्येक व्यंजक को सरल कीजिए। जो बच्चे एनसीईआरटी किताब लिए हैं, प्रश्नावली 1.5, एक्सरसाइज 1.5, क्वेश्चन नंबर सेकंड देखें, ठीक है। मैं जो पढ़ रहा हूँ सुन लो, नहीं किताब लिए हो तो लिख लो कॉपी में बस। निम्नलिखित व्यंजकों में से प्रत्येक को, प्रत्येक व्यंजक को सरल कीजिए। चलो देखो, समझो। तो बच्चा जो पहला व्यंजक है बाबू वो क्या है, three plus under root three. हाँ, दूसरा का जो व्यंजक है, इसकी व्यंजकिया जो है वो क्या है, वो कह रही कि two plus under root two. इनको सरल करेंगे तो क्या कर सकते हैं आप जरा सोचो, इसमें कोई उपाय है भैया? हम्म? कोई उपाय है इसमें सरल करने का? मिस्टर निकुल, प्रियंका, आ रहा समझ में? कुछ लोग तो इतने ही अच्छे होते हैं कि वो एक दूसरे का नाम एक में जोड़ के रख लेते हैं, मतलब एक के नाम रहेगा दो ही नाम बना लेंगे, मतलब दो ही नाम रहेगा एक बना लेंगे। वो सुने हो ना, दर्द दिलों के कम हो जाते, क्या और आगे कैसे है, मैं और हम अगर तुम हो जाते, नहीं मुझे याद ही नहीं आ रहा है, तुम लोग बताना। चलो इसको क्या करेंगे, आपस में मल्टीपल करेंगे भैया, गुणा करेंगे तो गुणा कर लो, तीन का गुणा पहले इन दोनों में करो, फिर रूट तीन का गुणा इन दोनों में करो। कोई इनका उत्तर बताए फटाफट, चलो जल्दी करो बच्चे, चलो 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 भाई। अंश यादव, ठीक है बच्चे, very good very good. Screenshot ले लो क्वेश्चन का, अगर आपको नहीं दिख रहा क्लियर तो, अगर दिख रहा है तो फिर आंख बंद करके देखो, नहीं दिख रहा है तो ले लो स्क्रीनशॉट। चलो देखो मैं बताता हूँ। रूपेश दास बेटा पढ़ाई कर लो बाबू, पढ़ाई कर लो मिस्टर रूपेश। तो तीन का गुणा करोगे भैया दो में बाबू तो छः आएगा, बीच में प्लस है तो प्लस लगा दो। तीन का गुणा अंडर रूट दो में करोगे भैया तो ये इतना आएगा बाबू। तीन का मैंने दोनों में कर लिया, ये दोनों खुश हो गए, संतुष्ट हो गए। अब क्या करोगे, प्लस है तो बीच में प्लस, रूट तीन का इसमें करोगे तो भैया ये ऐसे हो जाएंगे, ऐसे, हाँ इनका एम ए करोगे तो अंडर रूट छः हो जाएंगे। अब क्या इसमें कुछ जुड़े घटेगा? हाँ भाई इसमें कुछ जुड़े घटेगा का? बताओ कुछ होगा का इसमें कोई उपाय? आकाश कुमार एंड ब्रदर, बच्चा क्या कह रहे हो भाई, क्या ले रहे हो क्या दे रहे हो? हाँ पढ़ लो तो अच्छी बात है, नहीं तो लेते देते ही रहोगे। कुछ होगा का में भाई? हाँ में कुछ ना होगा बच्चा, इसके आगे कुछ होना संभव ही नहीं है, सड़क यहीं तक है, खत्म है। ये हो गया उत्तर, लिख लो बस, ये खत्म हो गया। देखो जो आप बच्चे किताब का उत्तर मिलाएंगे उनको यहाँ पे कहीं कहीं पुरानी किताबों में कोई चिन्ह नहीं मिलेगा, चिन्ह उड़ गया है, तो ऐसा नहीं है कि वहां पे कोई चिन्ह है नहीं। सनी देओल, आपका नाम देख के मुझे कुछ और याद आ रहा था, आप समझ रहे हो ना? चलो ठीक है, वो तो सनी देओल निकले तुम, ठीक है चलो हो गया। अगला देखो इसका सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट तीन प्लस अंडर रूट तीन, थ्री प्लस अंडर रूट थ्री और three minus under root three. देखो भैया इनको हल करना है, कितना आएगा जरा सोचो जल्दी से सभी बच्चे बताओ। दीक्षा शर्मा, ये बच्चा सुनो, मैं मर जाता तू पहले ही, काहे को दिमाग खराब कर दिए। एक मिनट रुक जा भाई, ये डिस्चार्ज हो गया, चिल्ला रहा है, ये चिल्ला रहा है, एक मिनट रुक जा, इसको भी थोड़ा सा ठंडा करना पड़ेगा।
देखो ये चार्जिंग इसका जो है ना लो हो जाता है, ज़्यादा देर नहीं चलता है, बेचारा बहुत लोड पड़ता है इस पर, मने मन गरियाता है, इतना कुछ ला के जोड़ दिया है, बैटरी भी नहीं चार्ज कर रहा है। चलो हाँ, बताने वाले क्या थे बहुत ही अच्छे से, लेकिन ये लैपटॉप डिस्चार्ज हो गया। तो 15 जुलाई से सुबह 7 बजे साइंस की क्लास होने वाली है, बड़ी मज़ेदार क्लास होगी साइंस की, पूरा प्रैक्टिकल ही बताएंगे आपको, अपने गांव देहात में तुम प्रैक्टिकल करना, हम यहाँ पे पढ़ाएंगे, ठीक है। साइंस में प्रैक्टिकल होता जानते हो ना। चलो तो यहाँ पे समझो, क्वेश्चन लिख लिए सभी बात, फटाफट देखो जैसे मैं लिखूं ऐसे लिख लिया करो। अब मैं अपना वीडियो खुद देखता रहता हूँ इसमें, आ, इसी वजह से ना क्या होता है ना, जब कुछ गड़बड़ होता है तो मैं बताता हूँ कि कुछ गड़बड़ हो रहा है। ये मैं खुद वीडियो देखता रहता हूँ मोबाइल में, क्योंकि वीडियो कैसा आ रहा है, रुक रहा है कि नहीं रुक रहा है, ये सब मुझे देखना पड़ता है। चलो भाई फटाफट चलो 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 चलो। अब देखो समझो, मैं बताता हूँ आपको इधर साइड। हाँ जी अभी क्लास चल रही है, बताइए। अभी जो भी जानना है आप दिन में कॉल करिए, ठीक है। 10 बजे से 4 बजे के बीच सब बताया जाएगा, नहीं तो आप मैसेज करिए, टेक्स्ट मैसेज। है डंडा करके रखा है, सारी इंक्वायरी इनको रात में सूझती है। और आज मैं यही मोबाइल लिया हूँ जिसमें क्लास का फ़ोन आता है, नहीं तो मैं ये मोबाइल कभी नहीं लेता हूँ। मैं वही अपने लिए रहता हूँ, छोटी सी टूटी फूटी, उसमें किसी का फ़ोन नहीं आता है, नंबर नहीं देता मैं किसी को। चलो तो बच्चा इसका आंसर बहुत आसान आएगा। देखो शिवम कुशवाहा ने उत्तर बता दिया है और दुर्गा जी भी बता दिए हैं भाई। सिनोद यादव, मैं नाम से परेशान हूँ, किसी का नाम मोहित की जगह वो सोहित, हाँ पंकज की जगह रंकज, अब विनोद की जगह एक नया ट्रेंड आ गया सिनोद। चलो तो बच्चा ये A plus B A minus B, ये सूत्र तो तुम पढ़े थे अपने बचपन में, हाँ अब तो जवानी में आ गए हो, बचपन में पढ़े थे ना, पढ़े थे। आगे जगह है नहीं है, इधर ही लिख देता हूँ। तो ये ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर होता है, बोलो ये होता है ना। तो हमें अगर ये दिया है, ये दिया है, मतलब ये दिया है, तो हम ये बना सकते हैं ना इसकी सहायता से ना। तो ए की जगह पर बच्चा 3 रखोगे और बी की जगह पर रूट तीन रखोगे, तो भैया हो बाबू हो ये 9 होता है, ये अंडर रूट 9 होगा, 9 का वर्गमूल 3 आएगा, फाइनल में 6 आएगा। कितना आएगा? 6। कितना आएगा? 6। लिख लो फटाफट, लिख लो फटाफट, छाप लो, तुम देर ना करो। चलो किसी को कोई कंफ्यूजन है तो बता दो।
काजल, क्लास का टाइम है शाम को सात बजे से रात के आठ बजे के बीच में, अगर पढ़ना चाहती हो तब। हम्म कुमरम शेरदिया, सभी बच्चों को मालूम है क्लास का टाइम शाम को सात बजे से रात के आठ बजे के बीच। अब कब बंद हो जाए, मेरा खोपड़ी जब सनक जाए तब बंद हो जाए, कोई निश्चित नहीं है, लेकिन फिर भी आठ सात पैंतालीस के बाद ही बंद होता है। चलो छापो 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 फटाफट छापो इसको। ऐसे भी कर सकते हो, मैंने समझाने के लिए ऐसे बताया है, बाकी इसका ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, तुम ऐसे भी कर दोगे तो कोई गलत नहीं करेगा। बाकी बहुत अच्छा नहीं लगाया हूँ, पता नहीं कहाँ से कुछ ऐसे पैदा हो जाते हैं ना कि जो मुझे बहुत परेशान करते हैं। भाई मुझे मन करता है कि इनको मैं क्या करूँ, इनको मैं कितना भी बता दूँ कि बच्चा रात में फ़ोन ना किया करो, तो ये बच्चा कहेंगे नहीं मैं रात ही में करूँगा, तुम क्या करोगे मेरा। हाँ, इनके मन में यही। इसको आप लोग कर लोगे, पहले बताओ कितने लोग कर लेंगे, बहुत आसान है ना, कर लोगे ना भैया? हाँ कर लोगे ना, बताओ कर लोगे सभी? सभी बच्चे कर लोगे ना? चलो यार इसको ब्लॉक कर रहा हूँ एक को, रुक जाओ एक सेकंड में ब्लॉक करके आता हूँ। डंडा कर दिए हैं साले, एकदम से परेशान करके रख दिए। कितना बार भी बोलो, फिर फ़ोन करेंगे, फिर वीडियो कॉल करेंगे, वीडियो कॉल से भी नहीं दिल भरेगा तो फिर आइडियो वाला फ़ोन करेंगे, मतलब करते रहेंगे करते रहेंगे। इनके माँ बाप इनको मोबाइल दे देंगे, लो बेटा लो लो, मुझे तो परेशान कर रहे हो, जो बचा है उसको भी कर दो। चलो सभी कर लोगे ना, इसको कर लेना, मैं नहीं बताऊंगा। देखो क्या करना है, मैं थोड़ा सा हिंट्स बता देता हूँ। A plus B whole square, इसी सूत्र में खोलना, बस मान रख देना, आ जाएगा। और हाँ, कोई बहुत अच्छा मान नहीं आएगा, मतलब कि बीस पच्चीस तीस पचास ऐसे कुछ आएगा नहीं, जो मान आएगा अंडर रूट में ही आएगा, अंडर रूट में ही मान आएगा, इसको कर लेना। तो बच्चों ऐसे इसमें का एक और भी है आ, अगला पार्ट, उसको भी तुम कर लोगे। अंडर रूट पाँच माइनस अंडर रूट दो। अच्छा ईमानदारी से बताओ इसका कितने लोग नहीं कर पाएंगे? हाँ भाई कितने लोग नहीं कर पाएंगे? थोड़ा सा रुको, मैं हटता हूँ। चलो देखो, अगर आप इसके पीछे की छः क्लास नहीं देखे हो ना, तो इस क्लास का डिस्क्रिप्शन देखना, उसमें आपको लिंक मिल सकती है, उसमें से आप कर सकते हो, उसमें आपको तरीका समझाया गया है, मतलब जो पीछे क्लासें हैं अगर उन्हें पढ़ लोगे तो, नहीं तो आप चैनल पे जाओ, वहाँ पे वीडियो मिल जाएंगे।
तो बच्चों इसका आधा पार्ट ये था, ये पूरा क्वेश्चन है। देखो इसमें भी हिंट्स बता देता हूँ, ए माइनस बी और ए प्लस बी। अभी अभी जैसे मैंने ऊपर किया वैसे इसमें भी मान रखोगे ये भी हो जाएगा। ठीक है भैया, चलो इसको भी कर लेना। अगला एक ही बड़ा खतरनाक सवाल है भाई, हम्म किताब लिए हो ना? तो बच्चों अगला क्वेश्चन है आपका एक्सरसाइज 1.5 क्लास 9th NCERT का क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन क्या कहता है, जरा ध्यान से देखो सभी बच्चे, मैं नहीं कर पाऊंगा। अक्षिता ठाकुर, भाई तुम्हारा तो मुझे गर्ल्स का नाम लग रहा है, तुम कह रहे हो कि मैं नहीं कर पाऊंगा। हाँ कर लोगे भाई, नहीं आएगा तो बताना। चलो अच्छा बता ही देता हूँ, चलो चलो ठीक है बता ही देता हूँ। तुम लोग बड़े ही सुंदर सुंदर बच्चे हो, क्यूट क्यूट से, अच्छे अच्छे से। अच्छे बच्चे पढ़ते नहीं है ना, मुसीबत तो ये है। हाँ उनको लतियाना पड़ता है तब पढ़ते हैं। चलो बता देता हूँ, देखो चलो सब बता देता हूँ, तुम छापो बस। हाँ हाथ पैर फैला के बैठो, छापो। चलो फिर कौन होगा रहा ये दूसरी कमेंट बंद हो जाता है, इस पे फोन करने लगता है तो। भाई थोड़ा सा रुक जा यार, मैं क्या करूँ इनका, इनका कोई उपाय ही नहीं है। नहीं इनका कोई उपाय नहीं। करतरा बेटा करतरा तू। चलो देखो इधर समझो, ये बच्चा फार्मूला होता है, लिख लो। इसमें से अधिकांश को ये सूत्र वह नहीं याद होगा, मुझे पता है। इसको लिखो, जहां जहां पर ए है वहां अंडर रूट पाँच रखो। अबे इसको ब्रेकट ना लगाओ भी। जहां जहां पे बी है अंडर रूट दो रखो, ये स्क्वायर, ठीक है। तो बच्चा ए का स्क्वायर मतलब कि रूट पाँच का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर मतलब रूट दो का square plus two A B, A का मतलब रूट पाँच और बी का मतलब रूट दो। फाइनल में आपका हो जाएगा बच्चा ये अंडर रूट पच्चीस, देखो मैं पूरा लिखूंगा डिटेल में, और ये आपका हो जाएगा अंडर रूट चार, और ये हो जाएगा टू इंटू अंडर रूट दस। तो भैया हो ये पाँच हो जाए, हाँ हाँ सही है, ये पाँच हो जाएगा, ये दो हो जाएगा, और ये दो अंडर रूट दस। तो फाइनल में आपका seven plus two under root दस ये उत्तर आएगा। बोलो इतना आ रहा है कि नहीं? सभी बच्चे बताओ इतना आ रहा है? चौथे का तीन आएगा, शिवम कुशवाहा बता रहे हैं। ठीक है भैया शिवम बहुत अच्छे हो तुम तो, एकदम सुंदर सुंदर बच्चे हो। चलो।
चलो बच्चा छाप लो फटाफट। अच्छा इसमें से कितने नए बच्चे हैं जो चैनल नहीं सब्सक्राइब कर रहे हैं? भैया देखो चैनल सब्सक्राइब कर लो बेटा तो तुम्हारा कमेंट भी आने लगेगा। बहुत से बच्चे छटपटा रहे हैं, तड़प रहे हैं, उनका कमेंट नहीं आ रहा, कह रहे हैं मेरा तो कमेंट ही नहीं आ रहा है, ये लोग बड़का पैसा जमा कर रहे हैं, कहाँ जो पढ़ रहे हैं, ये सब फ्री पढ़ रहे हैं, तुम भी पढ़ सकते हो। बस क्या करो, चैनल सब्सक्राइब कर लो बस। आ, चार्ज में लगा देता हूँ, कैमरा डिस्चार्ज हो गया है थोड़ा सा। आ, भाई कहाँ गया भाई चार्जर, कहाँ गया, लगा है तब भी, थोड़ा सा रुक जाओ, कैमरा मैं चार्जिंग में लगा देता हूँ। अबे निकल जा, फूट भी गया है। चलो चार्ज होगा अब ये, ठीक है। चलें आगे। क्लास का टाइम हर दिन शाम को सात बजे से याद रखना, शाम को सात बजे। चलो इसको मिटा दिए ना अब, हाँ लिख लिया करो जब मैं हटता हूँ, इधर उधर बोलता हूँ, बड़बड़ाता हूँ, ये नहीं कि अभी मैं तुम्हारी आरती उतारूंगा, बेटा उतार लो, उतार लो बाबू उतार लो, हाँ ऐसे मैं नहीं करूँगा, मैं मिटा दूंगा, फिर तुम ऐसे लगते रह जाओगे, ऐसे तमाशा देखोगे खड़ा हो क्या। चलो तो ये आपका हो गया। तो बच्चों इसमें जो एक थी और बच रहा था उसको आ, मैं नहीं बताऊंगा, कभी नहीं बताऊंगा, क्योंकि जैसे दूसरा था वैसे इसका चौथा पार्ट है। अब तुम अगर उसको भी नहीं कर पाते हो तो मत पढ़ना, पढ़ाई छोड़ दो तुम। हाँ इतने बड़े खच्चर हो अगर तो क्यों फालतू पढ़ रहे हो, हाँ छोड़ दो। जैसे इसका दूसरा पार्ट था सेम वैसे चौथा पार्ट है, एकदम वैसे है, उसमें कोई अंतर नहीं है, सिर्फ उसमें तीन था इसमें पाँच है, बस इतना अंतर है। उसके बाद ये आपका ख़त्म हो गया। अब यहाँ पे समझो बच्चा, अब एक्सरसाइज जो 1.5 का क्वेश्चन नंबर तीन है, अब हम इसके बारे में बात करेंगे। आप सभी किताब लिए हो तो पहले क्वेश्चन पढ़ो, चलो क्वेश्चन पढ़ो जो जो बच्चा किताब लिया है। देखो मैं क्वेश्चन पढ़ता हूँ, ध्यान से देखो। जितने बच्चे एनसीईआरटी बुक लिए हैं, मतलब मेन एनसीईआरटी, उनके में एकदम अच्छे से मिल रहा होगा, जिसके में नहीं मिल रहा वो भी सब्र करे, समझे, उसके भी काम का है, उसके भी किताब में है, आगे पीछे है, बस समझो। कह रहा कि आपको याद होगा कि पाई एक वृत्त की परिधि और उसके व्यास के अनुपात से परिभाषित परिभाषित किया जाता है। मतलब ये कह रहा है कि आपको तो याद होगा कि पाई को वृत्त की परिधि और उसके अनुपात से परिभाषित किया जाता है। हाँ, इनका ये कहने का मतलब है कि पाई इक्वल होता है परिधि बटा अनुपात।
ठीक है, अब तुम यहाँ पे समझो, यहाँ पर परिधि को ये सी मान ले रहे हैं, अनुपात को डी मान ले रहे हैं। ठीक है, आगे समझो कहानी क्या कहती है। एक्सरसाइज 1.5 क्वेश्चन नंबर तीन, कक्षा नौ के NCERT Maths बुक में देखो क्वेश्चन मैं पढ़ रहा हूँ, सुनो और मिलाओ, समझो। कह रहा है कि यह इस तथ्य का अंतर्विरोध करता हुआ प्रतीत होता है कि पाई एक अपरिमेय संख्या है। मतलब कि ये इसका पालन नहीं कर रहा है कि पाई एक परिमेय संख्या है। जो ये कथन दिख रहा है ये पी अपान क्यू के रूप में दिख रहा है, तो इसके हिसाब से तो पाई एक परिमेय संख्या हो जाएगी। हाँ, ये कह रहा है कि भैया अगर पाई बराबर इस तरह से होता है तब तो ये पाई एक परिमेय संख्या है। आगे कह रहा है कि इस अंतर्विरोध का निवारण, ओ सॉरी निराकरण आप किस प्रकार करेंगे, यानी कि आप किस तरह से ये सिद्ध करेंगे कि ऐसी स्थिति में होते हुए भी पाई एक परिमेय संख्या नहीं है, एक अपरिमेय संख्या है। आप इसका निवारण कैसे करेंगे? वैसे जहां तक उम्मीद है ये क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आएगा, क्योंकि ये बड़ा बवाली क्वेश्चन है। ऐसा बवाली क्वेश्चन कोई टीचर नहीं देगा आप लोगों को। हाँ, लेकिन हमारा फर्ज है आपको बताना, और आपका फर्ज है पढ़ना, और टीचर दे या ना दे उसकी इच्छा। हाँ चलो समझो, इसमें कुछ ज़्यादा करना है नहीं। तो देखो बच्चों, हम सबको पता है कि वो संख्या जो पी अपान क्यू के फॉर्म की होती है वो परिमेय होती है, यानी रेशनल होती है। लेकिन जो संख्या पी अपान क्यू के फॉर्म की नहीं होती वो इरेशनल होती है। तो भैया ये भी पी अपान क्यू के फॉर्म की है, तो ये इरेशनल क्यों है? बच्चा देखो, जब तुमको मैं शुरू में बताया था कि भैया हाँ, हर एक घोड़ा पे बैठने वाला आदमी दुल्हा नहीं बन जाता है। हाँ, कुछ लोग ईंटा ढोते हैं खच्चर पे, वो लोग घोड़ा बैठ जाते हैं, तो दुल्हा नहीं होते हैं। समझो यहाँ से। तो जितनी भी संख्या अंडर रूट में लगी रहेगी वो सभी जरूरी नहीं कि परिमेय होगी, ये भी तो अपरिमेय है। मैं कुछ उल्टा बोला, फिर से सुनो। जितनी संख्या भिन्न के रूप में होगी, यानी पी अपान क्यू के फॉर्म की होगी, वो जरूरी नहीं कि वो परिमेय ही हो, वो अपरिमेय भी हो सकती है। जैसे ये देख लो, हाँ, तो इसमें क्या है देखो, अब आप लिखोगे पहले, ऐसे कहने से समझ में नहीं आएगा, पहले लिखो, अब कहानी लिखो, अगर जो भी सीरियसली पढ़ रहे हो लिखो, नीचे लिखो पाई बराबर सी अपान डी, पाई बराबर सी अपान डी है, pi equal C upon D है, तो हम कह सकते हैं, तो हम कह सकते हैं सी एंड डी इस प्रकार हैं, ऐसे ही कुछ होगा यार, मैंने तो इसको समझा था। हाँ सी और डी इस प्रकार है। अगर सी अपान डी का मान निकालेंगे तो टर्मिनेटिंग डेसिमल आना चाहिए। मतलब समझ रहे हो ना? अगर हम कहें कि pi equal C upon D है तो हम कह सकते हैं कि सी और डी क्या है? परिमेय संख्या है। तो हम कह सकते हैं कि सी और डी परिमेय संख्या है। इस प्रकार अगर सी अपान डी का मान निकालें तो फिर टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन आना चाहिए। मतलब समझ रहे हो? तब अगर हम सी अपान डी का मान निकालें, तब जो इसका मान आएगा वो एक शांत दशमलव प्रसार होना चाहिए। लेकिन वास्तव में तुम सोचो कि अगर सी अपान डी को हल करोगे तो क्या कोई पूर्ण संख्या ले आओगे? क्या बताओ? कोई बताए एनीवन? एनीवन कोई बताए कि अगर सी अपान डी को हल करोगे तो क्या पाँच आ जाएगा, पच्चीस आ जाएगा, बयालीस आ जाएगा, सौ आ जाएगा, पाँच सौ आ जाएगा, ऐसा कुछ आएगा? बोलो भाई। पूर्ण संख्या का मतलब तो यही हुआ ना बच्चा, ज़ीरो आ जाएगा, इसको हल करोगे क्या? अट्ठाईस आ जाएगा क्या? नहीं आएगा ना, ऐसी कोई पूर्ण संख्या आएगी ही नहीं। लेकिन वास्तव में सी अपान डी को जब हम हल करेंगे तो ये एक नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल आएगा। अतः हम कह सकते हैं कि pi equal C upon D एक अपरिमेय संख्या होगी। अतः हम कह सकते हैं कि pi equal C upon D एक अपरिमेय संख्या होगी। तो बच्चों ये क्वेश्चन एग्जाम में आने की कोई उम्मीद नहीं है, क्योंकि ये बड़ा झंझटी क्वेश्चन है, सीधा सीधा हल करने वाला है नहीं, तो ऐसा क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में आने की कोई उम्मीद नहीं है। हम्म, समझ गए ना? तो ये आपका एक्सरसाइज 1.5 का तीन क्वेश्चन हो गया। चौथा क्वेश्चन संख्या रेखा पर दिखाना है, इसको तुम सभी लोग करना खोपड़ी पटक पटक के, और अगर नहीं आएगा तो मैं कल बताऊंगा।